एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज आप लोगों ने देखा होगा कि जिस तरीके से इजराइल ने हमास के ऊपर आक्रमण करने के लिए युद्ध का जो लेवल है उसको डिफाइन कर दिया है कि अब ख़त्म करने के बाद ही चैन से बैठेंगे और इसमें किसी प्रकार का कोई समझौता नहीं करेंगे। ये news आप लोगों को पता होगा। और पहले pager blast होना, उसके बाद रॉकेट दागे गए और उधर से भी अगर आप देखिएगा तो कुछ ना कुछ रिटर्न में भी रिप्लाई हुआ है, लेकिन जो इजराइल है लगातार इस समय एग्रेसिव मोड पर आ गया है। तो सबसे पहला प्रश्न जो लगातार आप लोग पूछना चाहते हैं कि क्या मेदिनी ज्योतिष से ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है कि युद्ध होगा या अभी वर्ल्ड वार थ्री स्टार्ट होने में टाइम होगा? कुछ लोगों ने मुझे ये भी बोला कि सर वर्ल्ड वार जो है क्या अक्टूबर से ही प्रारंभ हो जाएगा, क्या वर्ल्ड वार इस साल स्टार्ट होगा, क्या वर्ल्ड वार के लिए क्या कंडीशन बन रही है? तो देखिए, मैं आप सभी दर्शकों का सबसे पहले जो लोग अभी भी जुड़े हैं उनका भी स्वागत कर रहा हूं और मैं ये बोलूँगा कि जो वर्ल्ड वार के लिए जो मेरा पूरा एनालिसिस है मेदिनी ज्योतिष पर बेस्ड है, क्योंकि मेदिनी ज्योतिष एक ऐसी ज्योतिष होती है जो आम इंसान के लिए नहीं होती। मैं कई बार बता चुका हूँ। ये ज्योतिषी, ये जो ज्योतिष की जो विद्या है वो विश्व के लिए, देश के लिए खतरों को, लाभ को, हर तरीके की चीज़ों को गणना की जाती है मेदिनी के हिसाब से, मुंडेन एस्ट्रोलॉजी जिसको कहा जाता है। तो इस समय ग्रहों के हिसाब से देखा जाए तो अक्टूबर महीना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है ग्रहों के हिसाब से देखा जाए, क्योंकि ग्रहों के जो राजा होते हैं अक्टूबर में नीच के हो जाते हैं, तो सूर्य प्रतिवर्ष नीच के हो जाते हैं। लेकिन इस बार सूर्य जब नीच के हो रहे हैं उसी समय मंगल देवता जो कि सेनापति है वो भी नीच के हो जाएंगे, यानी राजा तो नीच का और साथ में सेनापति भी नीच के हो जाएंगे। ऊपर से जो राहु है वो पावरफुल हो रहा है, क्योंकि जब राजा और सेनापति दोनों नीच अवस्था में चले जाते हैं तो ज्योतिष में ऐसा मेंशन्ड है कि राहु जो होता है बहुत ज़्यादा पावरफुल बनने की कोशिश करता है, राहु बहुत ज़्यादा भ्रम उत्पन्न करता है। और राहु की जो युति इस समय चल रही है वो राहु मीन राशि में है। तो ओवरऑल वर्ल्ड वार की स्टार्टिंग अगर स्टेज कहा जाए तो क्या प्रश्न ये उठता है, और आप भी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं जो भी आप वार्तालाप करना चाहते हैं। तो क्या वर्ल्ड वार का स्टेज स्टार्ट हो गया है?
तो मैं कहूँगा देखिए, वर्ल्ड वार जो थ्री की बात की जा रही है, ये तो जब से रशिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है तब से धीरे-धीरे ये वार एग्रेसिव हुआ, फिर कोल्ड वार में, फिर अभी ख़त्म तो नहीं हुआ है, यानी वार तो हो रहा है और वार की जो कंडीशन जो बनती है वो अभी पूरे तरीके से। निखिल जी, मैं आपके प्रश्नों का उत्तर दूंगा, आप बेस्ट बुक पूछ रहे हैं एस्ट्रोलॉजी का, वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन अभी केवल वर्ल्ड वार से रिलेटेड जो भी प्रश्न आपके होंगे उसको मैं यहाँ पर बताऊंगा। देखिए, कहानी प्रारंभ होती है, मैं इसको थोड़ा सा स्टोरी के फॉर्म में ही बताऊंगा या हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताने वाला हूँ। डेट था जुलाई और ईयर था 1914, 1914। जुलाई से लेकर 1914 से 18 तक का एक रेंज आप पकड़ के चलिए। 1914 से लेकर 1918 तक का जो टाइम था उस समय वर्ल्ड वार फर्स्ट हुआ था। ये सभी लोग गूगल करके चेक कर सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा युद्ध हुआ जिसको वर्ल्ड वार टू कहा गया, वो भी लंबे टाइम तक चला। टू जी वन नाइन थ्री नाइन यानी उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक रहा और इस बीच में जो है एटमिक ब्लास्ट भी कर किया गया हिरोशिमा में, नागासाकी पर, दोनों जगह पर ये इसका प्रभाव देखने को मिला था। तो ओवरऑल जो वर्ल्ड वार की जो कंडीशन बनी थी वो 1911 पे भी बनी थी, 1914 में भी बनी थी, 1939 से 35 के बीच में, 45 के बीच में बनी थी। तो जब भी ऐसी स्थिति होती है तो कम से कम ये जो युद्ध होता है वो लंबे समय तक चलता है। ये बात अलग है कि अगर आज के डेट में युद्ध हो जाए, अगर आज के डेट में एग्जैक्ट डेट निकाल के चेक किया जाए, युद्ध हो जाए, तो युद्ध को ख़त्म होने में, क्योंकि जो भी युद्ध होगा ये तो आप भी क्लियर है, मैं भी क्लियर हूँ कि पहले जो होगा विदाउट एटमिक बम के होगा, विदाउट एटमिक यानी न्यूक्लियर वेपन्स का इसमें पहले यूज़ नहीं किया जाएगा। लेकिन जब स्थिति बहुत ज़्यादा आगे बढ़ती जाएगी तो उसके बाद जैसे ही न्यूक्लियर अटैक होगा वैसे ही पूरी दुनिया जो है एक ही ब्लास्ट में ख़त्म हो सकती है और इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है जो मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन आगे के जो तीन साल हैं हमारे देश के लिए बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है, विश्व के लिए बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है और विश्व में भी जो पश्चिम देश बनते हैं उनमें बहुत ज़्यादा परेशानी है। डेट नोट कीजिएगा, पहला डेट है 29 मार्च 2025। ये वो डेट है जब ग्रहण का दिन रहने वाला है और ग्रहण के दिन में जो भी ग्रह रहेंगे, आठ ग्रह, अधिक से अधिक कहा जाए तो नौ ग्रह में से आठ ग्रह किसी एक ग्रह को देखता है। तो 29 मार्च 2025 एक ऐसा डेट है जब शनि अपना राशि परिवर्तन होगा। 29 मार्च 2025 एक ऐसा डेट है जब सभी ग्रह जो रहेंगे वो केतु को देखेंगे और जब केतु पर सभी ग्रह की दृष्टि होगी, क्योंकि केतु मोक्ष का कारक भी माना जाता है, केतु मोक्ष करा देता है या किसी भी चीज़ को ख़त्म करता है, परिवर्तन करता है, आप कुछ भी वर्ड इसके लिए कह सकते हैं। तो केतु जब देखेगा और केतु पर सारे ग्रहों की दृष्टि पड़ने वाली है 29-30 मार्च 2025 में, चार्ट बनाकर आप चेक कर सकते हैं। तो उस समय ये एक खतरनाक स्थिति रहेगी और ऐसी स्थिति के बाद जो है पूरे विश्व में हलचल ज़्यादा मचने लगेगा। लेकिन जो मैंने कैलकुलेशन किया है उसके हिसाब से ऐसा नहीं है कि 29 मार्च 2025 के बाद से विश्व युद्ध होगा। कुछ लोग कह रहे हैं कुछ नहीं होगा, मैं एकदम मानता हूँ, मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ ऐसा कुछ ना हो, लेकिन जो मैंने स्टडी किया हुआ है 1914 से 18 का, उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 का, ये सभी टाइम ऐसे हैं जो भारत के लिए, विश्व के लिए खतरनाक रहे हैं, बहुत अच्छे नहीं रहे हैं। इवन जब स्वतंत्रता प्राप्त हुआ था तो उस समय भी बहुत सारे युद्ध की कंडीशन भी बनी थी। तो एक बहुत जेन्युइन यहाँ पर वीडियो बनता है, इसीलिए इस वीडियो को एग्जैक्ट डेट के साथ नोट कीजिए। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, 29 मार्च 2025 ऐसा नहीं है कि विश्व युद्ध पूरा हो जाएगा। हाँ, उस समय जो रहेगा स्थिति बहुत ही खराब रहेगी। अभी आप देख रहे हैं कि दक्षिण में, पश्चिम में, यानी पश्चिम का जो देश है, मुंडेन एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से पश्चिम में अगर हम लोग बात करते हैं तो यूरोप का पोर्शन हो गया, और साथ में इसराइल और हमास का जो युद्ध चल रहा है, साथ में रशिया यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, ये सभी युद्ध धीरे-धीरे बढ़ते ही जाएंगे। 2025 से 27 तक का टाइम ओवरऑल एक युद्ध का जो प्लेटफॉर्म तैयार की जा, किया जाता है, यानी एक प्रकार से कहा जाए कि युद्ध को स्टार्ट करने की जो स्ट्रैटेजी होती है वो सारी स्ट्रैटेजी इस समय बनना प्रारंभ हो जाएगी। सबसे पहली बात। दूसरी बात, 2027-28 एक ऐसा वर्ष रहने वाला है जिसमें शनि नीच के हो जाएंगे। जब भी शनि मीन राशि में रहते हैं, जब भी बृहस्पति मकर राशि में रहते हैं, ये मैंने अपना ऑब्जर्वेशन देखा हुआ है, ऐसे समय में भारत पर विश्व में परेशानी उत्पन्न होती है। आप बहुत ज़्यादा दूर मत जाइए, 2019 की बातों को देखिए। 2019 में कोविड आया, 2019 एक ऐसा वर्ष निकला था जहां पर उसके अगले साल मतलब 26 दिसंबर 2019 को जो ग्रहण लगा था, बहुत सारे ग्रहों की युति बन रही थी। वो युति, उसका जो प्रभाव है, शनि का राशि परिवर्तन जनवरी 24 या 25 को हुआ था 2019 में। उस राशि परिवर्तन के परिणाम स्वरूप तुरंत देश में लॉकडाउन लगा, कोविड की महामारी बहुत तेज़ी से फैली और शायद मार्च का वो मंथ था जब पूरे तरीके से कोविड फैल चुका था और हम लोग लॉकडाउन कर रहे थे। और उस समय देखिएगा तो शनि का राशि परिवर्तन हुआ था, बृहस्पति और शनि दोनों ही मकर में जाकर बैठे थे। तो जब भी शनि और बृहस्पति की युति एक साथ बन जाए, पहला कंडीशन, ये युद्ध से कम की स्थिति नहीं होती है। कोविड हुआ भाई, युद्ध स्तर पे ही काम चल रहा था, युद्ध में भी ऐसे ही चीज़ें होती हैं, आप लोग अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं, सायरन बजते हैं, तो वो सारी चीज़ें हैं। मेरे, मैं डिस्क्लेमर दे देता हूँ, इस वीडियो के माध्यम से मैं किसी को डराना नहीं चाहता हूँ, लेकिन ज्योतिष की दृष्टि से अगर दिखाई दे रहा है तो ऑनेस्टली बताना भी मेरा फ़र्ज़ होता है। तो कब से स्थिति प्रारंभ होगी? 2025 के मार्च के बाद से मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एक प्लेटफॉर्म बन जाएगा और प्लेटफॉर्म बनते बनते 2027-28 जब स्टार्ट होगा, मैंने डेट एग्जैक्ट कहा जाए तो 1 सितंबर 2027 से लेकर 29 मार्च 2028 के बीच का कोई एक डेट ऐसा बनता है जहां पे वर्ल्ड वार 3 के होने की बहुत ज़्यादा संभावना बनती है। क्यों होगा उसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि बृहस्पति तो ठीक है, बृहस्पति की जो गति चलेगी वो अपने परम उच्च राशि में चलेंगे, वो अच्छा है देश के लिए, लेकिन शनि जो रहेंगे वो नीच राशि में पहुंच जाएंगे। शनि जैसे ही मेष राशि में पहुंचेंगे परम नीच के हो जाएंगे और उस समय राहु केतु की जो युति बन रही है वो भी बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं रहेगी, तो इसलिए ये परेशानी आने वाली है। और 1914 में जो स्थिति बनी थी, उन्नीस सौ उनतालीस में जो स्थिति बनी थी, अगर आप पूरा पूरा अगर आप चेक कीजिएगा, क्योंकि मेरे पास तो यहाँ पर चार्ट है कि क्या-क्या कंडीशन बना था, तो उसके हिसाब से सबसे पहले अगर 1914, 26 जुलाई 1914 का चार्ट मेरे पास पड़ा हुआ है, तो इसमें मैं देख रहा था राहु जो है वायु तत्व में था और शनि जो है मिथुन राशि में था। उस समय युद्ध प्रारंभ हुआ और केतु अग्नि तत्व में जाकर बैठा हुआ था और अग्नि तत्व का जो केतु होता है एकदम ब्लास्ट करता है, बहुत तगड़ा ब्लास्ट करता है। अगले साल देखा जाए तो जब राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा तो वर्तमान में राहु जो है वो मीन में है और केतु कन्या में है, लेकिन जैसे ही राशि परिवर्तन होगा, इस राशि परिवर्तन के परिणाम स्वरूप तुरंत केतु अग्नि तत्व में चला जाएगा, वही एक प्लेटफॉर्म तैयार करेगा। और ये जो प्लेटफॉर्म रेडी होगा, इस प्लेटफॉर्म को रेडी होने के बाद, क्योंकि जब भी विश्व युद्ध की बात होती है तो जैसे पहला विश्व युद्ध चला, दूसरा विश्व युद्ध चला, तो ऐसा नहीं कि एक दिन में स्टार्ट हो गए सारे देश वाले कि अब तो लड़ाई कर देना है, करो या मरो की कंडीशन आ जानी है। और उस समय सबसे बड़ी बात थी कि न्यूक्लियर वेपन्स पूरे तरीके से नहीं थे। सेकेंड वर्ल्ड वार में न्यूक्लियर वेपन्स का कुछ प्रयोग किया गया, लेकिन जो फर्स्ट वर्ल्ड वार था वो भी उसका ड्यूरेशन भी चार साल पाँच साल तक चला, और सेकेंड वर्ल्ड वार भी जब न्यूक्लियर एक्टिविटी थी तब भी ये चार से पाँच साल तक ही चला। तो अभी मेरा जो प्रेडिक्शन मैं यहाँ पर दे रहा हूँ उसके हिसाब से आप ये मान के चलिए कि 2027-2028 का जो टाइम है इस बीच में वर्ल्ड वार होगा। तो बहुत सारे लोगों का मेरे ख्याल से कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वर्ल्ड वार होगा अभी तुरंत, और बहुत सारे लोग जो है भविष्य मालिका को गलत तरीके से डिकोड करके और उसको रोज ही बता देते हैं कि अब चीज़ें ख़त्म होने वाली है, अब तो आप अपना बोरिया बिस्तर बंद कर लीजिए, अब सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, कुछ बचेगा नहीं, ये अंतिम चेतावनी है। बहुत तरीके के वीडियोस यहाँ पर वायरल हो रहे हैं। मैं सभी लोगों से ये कहता हूँ कि वर्ल्ड वार जब भी होगा उस समय शनि जो रहेंगे वो या तो मिथुन में रहेंगे या तो वो शनि का जो प्रवेश रहेगा वो मेष राशि में रहेगा। ये मैं कन्फर्म हूँ, जब भी वर्ल्ड वार होगा तो एक प्रोबेबिलिटी बनती है। ऐसा नहीं है कि आप ये कह देंगे कि इसी दिन वर्ल्ड वार होगा, लेकिन एक प्रोबेबिलिटी बनती है और प्रोबेबिलिटी जो है सबसे ज़्यादा 2027 के सितंबर से 2028 के मार्च के बीच में बनती है। अगर ऐसी कंडीशन होती है तो निश्चित रूप से पूरे देश और दुनिया के लिए बहुत अच्छा कंडीशन नहीं होने वाला। ये सबसे पहली बात है। दूसरा, अक्टूबर का जो महीना है, बहुत सारे व्यूअर बोल रहे हैं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि अक्टूबर में ही वर्ल्ड वार चलेगा और जिस तरीके से युद्ध चल रहा है, मैं कहूँगा इस तरीके के जो युद्ध हैं वो चलते रहेंगे और जिस तरीके से इसराइल ने ठान रखा है वो पीछे नहीं हटेगा, वो पीछे नहीं हटने वाला। किसी प्रकार की जो समझौता करने की कोशिश किया जाएगा वो पीछे नहीं हटेगा, और जब पीछे नहीं हटेगा तो युद्ध की स्थिति का एक जो प्लेटफॉर्म है वो धीरे-धीरे आकर 29 मार्च 2025 तक सेट हो जाएगा। उसके बाद कोल्ड वार चलते रहेंगे और धीरे-धीरे एक ऐसा समय आएगा 2027 के सितंबर से लेकर 2028 के मार्च के बीच में कि वो टाइम थोड़ा सा क्रिटिकल रहेगा और उस क्रिटिकल टाइम में परेशानी सभी लोगों को होनी प्रारंभ हो जाएगी। एक तरफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कारण नौकरियों जाने के कारण लोग परेशान रहेंगे, दूसरे तरफ जो है युद्ध का वातावरण भी बनना प्रारंभ हो जाएगा। लेकिन इन सभी चीज़ों के बीच में कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी हो रही हैं। एक तो आ, कहा जाए दो साल बाद यानी 2026 में, अभी 2024 है, 2026 में बृहस्पति देव परम उच्च राशि में चले जाएंगे। जब भी बृहस्पति देव परम उच्च राशि में जाते हैं एक मौका ज़रूर देते हैं इंसान को सुधरने का, किसी भी जीवात्मा को सुधारने के लिए एक लास्ट वार्निंग ज़रूर देते हैं। तो 2025 में प्लेटफॉर्म बन रहा है, 2026 में एक वार्निंग को सुधार देने का एक मौका भी देवगुरु बृहस्पति की तरफ से इनिशिएटिव किया जाएगा। और अगर देवगुरु बृहस्पति को मतलब धर्म, देव देवगुरु बृहस्पति का जो संबंध होता है वो धर्म से होता है। उनको धर्म गुरु कहा जाता है, देवगुरु कहा जाता है। डिसीजन, गलत डिसीजन को सही डिसीजन में कन्वर्ट करने की क्षमता रखते हैं। तो ये पूरी जितनी भी चीज़ें हैं देवगुरु बृहस्पति की, वो आने वाले समय में 2026 में एक जग, मतलब जो इंसानों के अंदर चेतना होती है उसको जागृत करने का भी पूरा प्रयास देवगुरु बृहस्पति करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और अगर वो प्रयास सफल होता है तो निश्चित रूप से आप ये मान के चलिए कि फिर आने वाला समय जो है फिर ठीक रहेगा। लेकिन अभी मुझे कैलकुलेशन में सीधा डेट जो निकल के आ रहा है दिसंबर, सितंबर 2027 से लेकर मार्च 2028 के बीच का समय आ रहा है और इस बीच में भी बहुत सारी चीज़ें ज़रूर होंगी। कुछ कमेंट सेक्शन के क्वेश्चन भी ले लेते हैं। प्रवीण जैन जी पूछ रहे हैं, ठीक है, आप अपने प्रश्न यहाँ पर पूछिए। और बहुत सारे यूज़र जुड़े हुए हैं, मयंक श्रीवास्तव जी जुड़े हुए हैं, पंकज जी जुड़े हुए हैं, शायद क्रूड ऑयल पे बात कर रहे हैं, वीडियो व्यू करके एक है, ये कमेंट बड़ी अच्छा है, let's pray for well being for everyone. यही होना भी चाहिए सभी को इस विषम परिस्थिति में जो ग्रहों की चाल आगे धीरे धीरे बढ़ रही है, इसमें भगवान से प्रार्थना ही किया जा सकता है, क्योंकि प्रार्थना करेंगे बल्क में तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्रूड ऑयल पर जो प्रश्न है, अ, मैं तो ये कहूँगा कि देखिए क्रूड ऑयल का जो प्रश्न है वो थोड़ा-सा मैं अभी इस समय तो ये नहीं बता सकता हूँ कि क्रूड ऑयल का क्या रहेगा, लेकिन मैं आपको ऑलरेडी पहले भी मुंडेन एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से दिसंबर तक का टारगेट दिया है कि एकदम से इसके रेट भागेंगे और रेट आगे बढ़ेंगे। लेकिन फ्यूचर के लॉन्ग टर्म एस्पेक्ट की बात देखा जाए तो लॉन्ग टर्म में क्रूड ऑयल के दाम एकदम कम हो जाएंगे। मुझे लगता है कि क्रूड ऑयल का दाम जो है वो घट कर चालीस डॉलर तीस डॉलर तक भी बहुत जल्दी 2026 तक आ सकता है, ऐसा मैं चेक कर पा रहा हूँ। इसके अलावा गोल्ड क्या 1 लाख और सिल्वर 2.5 लाख हो जाएगा? देखिए गोल्ड 1 लाख तो होना ही एक दिन। मैं मुझे याद है बहुत अच्छे तरीके से गोल्ड 45,000 पे ट्रेड कर रहा था 2022 में, मैंने प्रेडिक्शन दिया था 50,000 जाएगा, 50,000 पहुंचा। उसके बाद मैंने बोला था 60,000 तक जाएगा, 60,000 पहुंचा। फिर 66 का टारगेट दिया गया था, 66 भी गया। 66 के बाद मैंने 72 का टारगेट दिया था, 72 भी टारगेट गया, और 72 के बाद वो 76 का टारगेट दिया गया था जो कि कल पूरा हो चुका है, और 78 का भी टारगेट दिया जा चुका है। तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा आने वाले समय में अगर गोल्ड का रेट 1 लाख हो जाए तो बहुत ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं है, 1 लाख गोल्ड का रेट हो सकता है। और जो निवेशक लोग हैं, जो लोग लॉन्ग टर्म सोचते हैं, 5 साल 10 साल का आप पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं कि युद्ध के समय क्या होगा, जो निवेश होता है वो ऐसे महंगे मेटल्स में बहुत ज़्यादा होता है। और दूसरा रीज़न होता है, टेक्निकली देखा जाए तो जो भी वेपन्स बनाए जाते हैं उसके अंदर प्रीशियस मेटल को बहुत ज़्यादा ऐड किया जाता है, उनका एक अलग सिग्निफिकेंस भी होता है। इस कारण से भी रेट बहुत तेज़ी से भागते हैं। तो जब भी गोल्ड या सिल्वर के रेट बहुत तेज़ी से भागे हैं, मैंने तो टारगेट भी दिया है कि इस बार सिल्वर एक लाख के पार होगा और 92 का जो टारगेट दिया गया था वो सारी चीज़ें वो रहेंगी। इसके बाद एक चवन जी हमारे हैं, भास्कर चवन जी, वो बोल रहे हैं इस्लाम ख़त्म हो जाएगा क्या या कब तक होगा? देखिए, इस्लाम ख़त्म होगा या इस्लाम रहेगा, इस पर मैंने अभी तक, ये बड़ी कंट्रोवर्सी है। मैं सनातनी हूँ, सनातन धर्म को मानता हूँ, मेरे परिवार में जितने भी जो लोग जुड़े हुए हैं इस समय सभी कहीं ना कहीं सनातन धर्म को मानते होंगे, लेकिन इस्लाम पर अभी भी किसी प्रकार का कोई कैलकुलेशन नहीं किया गया है। मैं तो यही कहूँगा कि इस्लाम खत्म हो या ना खत्म हो, पहले हिंदुओं को एकत्र होना ज़रूरी है। जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ जी बोलते हैं कि कटोगे तो, अगर आप बटोगे तो कटोगे, तो वो सारी चीज़ें सबसे पहले मुझे मेरी माइंड में यही जाता है। इस्लाम का उदय होना, इस्लाम का अस्त होना, ये मेरे लिए सेकेंडरी विषय रहेगा, क्योंकि जब तक हम खुद ही एक एकजुट नहीं रहेंगे, हम देश को कैसे अखंड भारत में कन्वर्ट कर पाएंगे। गलत बोल रहा हूँ तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। शेयर मार्केट देखिए, शेयर मार्केट तो बुल रन करेगा। अब शेयर मार्केट इतना तेज़ी से चल रहा है और छब्बीस हज़ार का एसएल दिया था, हिट हुआ, उसके बाद कर भी मैंने बोला था सत्ताईस पाँच सौ का टारगेट लेके चलिए और वही रहेगा जो है। और बाकी आने वाला जो समय है ग्रह गोचर के हिसाब से 20 मिनट का वीडियो भी हो गया है और टाइम भी ज़्यादा हो गया, तो मैं केवल यही कहूँगा कि आने वाला जो समय है मेन अक्टूबर और नवंबर, ये थोड़ा सा क्रिटिकल हो सकता है ग्रहों के हिसाब से, क्योंकि सूर्यदेव तो चलिए प्रत्येक अक्टूबर के मध्य में नीच के हो जाते हैं, लेकिन सूर्य के नीच होने के साथ-साथ मंगल भी नीच के हो रहे हैं और मंगल का नीच का होना इस बार बहुत सिंपल नहीं है, क्योंकि सामान्यतः 45 दिन तक मंगल नीच के होते हैं, लेकिन इस बार जो मंगल नीच के हो रहे हैं वो काफ़ी लंबे टाइम तक जाएंगे, क्योंकि पहले मार्गी जाएंगे कर्क राशि में, फिर ये पीछे वक्री हो जाएंगे, फिर मिथुन में चले जाएंगे, फिर मिथुन से फिर मार्गी होंगे, फिर कर्क में आएंगे। तो ये बहुत सात आठ महीने का जो टाइम रहेगा उसमें नीचस्थ प्रभाव, या तो नीच अभिलाषी रहेंगे या तो नीच के रहेंगे, और उस समय सूर्य का भी नीच की स्थिति बनना और साथ में राहु का मीन राशि में उपस्थित होकर बैठे रहना, ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है। और आने वाले समय में शनि जब बृहस्पति के साथ बैठे या शनि जब बृहस्पति की राशि में बैठे, उस समय भी ज़्यादा परेशानी वर्ल्ड में देखने को मिलता है। तो अगला दो चार साल जो है वो काफ़ी क्रिटिकल होने वाला है। इसलिए आप सभी लोग बहुत सीरियसली इस वीडियो को लीजिएगा। जिन लोग बहुत विशेष रूप से जो निवेशक लोग होते हैं, बिल्कुल भी मैं ये कहूँगा कि ऐसा नहीं है कि वर्ल्ड वार अभी कल परसों से ही स्टार्ट हो जाएगा। वर्ल्ड वार वाली कंडीशन अभी पूरे तरीके से नहीं बनी है। वर्ल्ड वार के लिए प्लेटफॉर्म बन रहा है और प्लेटफॉर्म का मतलब है जो ग्रहों का कैलकुलेशन किया था उसका प्लेटफॉर्म मैं बता रहा हूँ। और उसके बाद 2026 में मौका मिलेगा सुधारने का, और एक बार 2026 निकल जाएगा तो 2027 के मार्च से लेकर 2028, अब वहाँ पर हम कर्म क्या करते हैं, किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, उस पर भी ये सारी चीज़ें ज़रूर रहेगा। रंजीत सिंह जी बोल रहे हैं पीओके पर एस्ट्रोलॉजी कीजिए, ज़रूर करूँगा। थोड़ा सा ट्रैवलिंग मेरी थोड़ी ज़्यादा रहती है और मैं यूनिवर्सिटी में बच्चों को पढ़ाता हूँ तो थोड़ा सा समय कम मिल पा रहा है, तो इसलिए मेरे वीडियो लगातार आ नहीं पा रहे हैं। मैं पूरी कोशिश भी करता हूँ कि पूरा टाइम निकालूँ, तो आज पूरे क्लासेस को जल्दी निपटाने के बाद जो समय बचा उसमें मैं किसी तरीके से लाइव होकर आया हूँ। मैं तो कोशिश करता हूँ आप लोगों के साथ लगातार वार्ता वार्तालाप करता रहूँ और आप लोगों को मोटिवेट भी करता रहूँ, क्योंकि युद्ध होगा जो होगा देखा जाएगा, लेकिन युद्ध के जो डेट्स आ रहे हैं वो अभी नहीं आ रहे हैं, 2027-28 में होंगे और अभी बहुत ज़्यादा घबराना नहीं है। दशा खराब हो सकती है, ग्रहों की अवस्था खराब हो सकती है, लेकिन डरना ज़रूरी नहीं है। इस समय थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और एस्ट्रोलॉजी की किताब के बारे में बताना है। देखिए, एक तो मेरे द्वारा लिखा हुआ बारह लगन बुक आप ले सकते हैं अगर आपको पढ़ना हो, और उसके लिए आप बहुत सिंपल उपाय कर सकते हैं कि आप कुंडली एक्सपर्ट का मोबाइल एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए। आप वहाँ पर जाइएगा पब्लिकेशन में, पब्लिकेशन में मेरे द्वारा लिखे हुए बुक हैं, जैसे मेष लग्न की है तो करीबन 400 पेज का मेष लग्न का है, पूरा पूरा डिटेल में मैंने लिखा हुआ है। और मैंने बताया था कि जिस समय कोविड चल रहा था तो उस समय मैं बुक लिख रहा था और बुक में जितने भी रेक्टिफिकेशन करने थे सब रेक्टिफाई करके अब तो पब्लिश भी कर दिया। और जिनको पीडीएफ पढ़ना है आप वहाँ से परचेज करके पीडीएफ पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर अच्छी बुक और देखना चाहते हैं जिसको मैं फॉलो करता हूँ, जैसे भृगु संहिता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मुंडेन एस्ट्रोलॉजी की बहुत सारी बुक आती है। मुंडेन एस्ट्रोलॉजी की बुक बुक आप अगर पढ़ते हैं तो कृष्ण कुमार जी की आती है मेदिनी ज्योतिष की, बड़ी सिंपल लैंग्वेज में कृष्ण कुमार जी लिखते हैं, तो वो आप उसको ज़रूर मेदिनी ज्योतिष की बुक को फॉलो कीजिए। और साथ में अगर और अच्छी बुक को फॉलो करना है तो मुहूर्त चिंतामणि को देखिए, क्योंकि मुहूर्त चिंतामणि एक ऐसी बुक है जिसमें मुहूर्तों के बारे में दिया हुआ है। इसके अलावा लघु पराशरी हो सकता है।
वृहद संहिता हो सकता है। ये बहुत अच्छी अच्छी बुक है जिसको आप लोग पढ़ सकते हैं। लेकिन जो भी बुक पढ़िए उसमें टॉपिक आप अलग मत कीजिएगा। ऐसा नहीं हो कि आप पढ़ते पढ़ते केपी पे चले जाएं, पढ़ते पढ़ते आप जो है अपने बुक को जैमिनी की तरफ रोटेट कर दिए, पढ़ते पढ़ते न्यूमरोलॉजी या पामिस्ट्री में एक कोर्स स्टार्ट कीजिए और एक कोर्स को स्टार्ट करने के बाद आप उसको लगातार तब तक पढ़िए जब तक उसमें आप डेवलप ना कर पाए पूरे तरीके से, जब तक आप सीख ना पाए। और इसके लिए प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी हमारे मोबाइल ऐप में एप्लीकेबल आप देख सकते हैं। दिलीप जी पूछ रहे हैं पाँच अक्टूबर से पाँच दिसंबर तक शेयर मार्केट अप अप है। देखिए पाँच अक्टूबर पाँच अक्टूबर की जगह पे मैं आठ अक्टूबर बोलता हूँ दिलीप जी। आठ अक्टूबर को चुनाव के परिणाम आने वाले हैं, मार्केट थोड़ा करेक्शन होगा। मैं एक चीज़ तो कंफर्म हूँ कि करेक्शन जो होगा अधिक से अधिक चार से पाँच परसेंट होगा। मैं इतना ही करेक्शन देख रहा हूँ, चार पाँच परसेंट का करेक्शन एक नॉर्मल करेक्शन है। लेकिन मैं इतना ज़्यादा करेक्शन नहीं देख रहा हूँ जैसा लोग बता रहे हैं कमेंट सेक्शन में कि तीस परसेंट तक कुछ लोग बोल रहे हैं जाएगा। इस तरीके का करेक्शन लोग कैसे दे सकते हैं? क्या करेक्शन इतना नहीं होगा और लोगों ने शॉर्ट कर लिया तो क्या जो लॉस होगा उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? तो मैं तो हमेशा ये कहता हूँ, जो लोग इतने बड़े शॉर्ट के पीछे पड़े हुए हैं कि बहुत ज़्यादा short होगा, इतना ज़्यादा शॉर्ट हो जाएगा कि हालत ख़राब हो जाएगी, कि तीस-तीस परसेंट तक मार्केट शॉर्ट हो जाए, वो अभी नहीं आने वाला है। ये तो ऐसी कंडीशन बनेगी जब कभी परमाणु बम गिरे उस कंडीशन में, या बहुत ज़्यादा कोई विश्व में महामारी आ जाती है तब ऐसी कंडीशन बनेगी। भविष्य मालिका को गलत तरीके से इंटरप्रेट करते करते बहुत लोगों ने तो दो लाख के करीब सब्सक्राइबर भी बना लिया। मैं देख रहा हूँ कि रोज़ आ जाते हैं और भविष्य मालिका में ये लिखा है वो लिखा है, पता नहीं किस तरीके से लोग कहते हैं, मुझे नहीं मालूम है। आलोचना करना जो है वो पसंद भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा मैं आलोचना करूँ, सबकी अपनी अपनी व्यू है और जनता या दर्शक जितने भी हैं उनको कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता है। लेकिन धीरे-धीरे भविष्य मालिका के नाम पे कल ये हो जाएगा, परसों ये हो जाएगा। अगर आप देखिए, हम लोग नकारात्मक चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, पॉजिटिव चीज़ें होती हैं उस पर बहुत ज़्यादा हम लोग नहीं ध्यान देते हैं, ठीक है। अगर हम देखा जाए तो पॉजिटिव चीज़ों पर बहुत ज़्यादा लोग अगर कह दें कि बहुत पॉजिटिव हो जाएगा तो पॉजिटिव चीज़ों पर लोग नहीं, अगर एक भी चीज़ निगेटिव हो जाती है तो लोग उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। शायद ये भी एक रीज़न होगा। इसके बाद अ, कल की किताब और समुद्र शास्त्र, कल की किताब के लिए नहीं, काली किताब आप लिखे हैं, ठीक है। काली किताब, समुद्र शास्त्र तो आपका अ, वास ये हस्तरेखा से रिलेटेड होता है, सामुद्रिक शास्त्र जिसको कहा जाता है, वो सारी चीज़ें हैं। और झारखंड में कौन जीतेगा, देखिए झारखंड में कौशिक मुखर्जी जी जुड़े हुए हैं लगातार, मैं देखता हूँ कौशिक मुखर्जी जी जुड़े रहते हैं। तो झारखंड में कौन जीतेगा आप डेट आने दीजिए, लेकिन अभी तो जो प्रेडिक्शन है आठ अक्टूबर में दोनों जगह पर बीजेपी नहीं आ रही है, चाहे जम्मू कश्मीर हो चाहे हरियाणा हो, और कंडीशन बहुत अच्छी नहीं है। तो उस समय तो मैं कहूँगा कि थोड़ा सा बचकर ही अभी समय रहना चाहिए। और मार्केट पाँच परसेंट से ज़्यादा करेक्शन का उम्मीद मत रखिए, जहाँ डिप मिले वहाँ पर बाई करके रखना चाहिए। पच्चीस तीस परसेंट का करेक्शन मेरे कैलकुलेशन में नहीं आ रहा है। अब क्या होगा नहीं होगा, हम भी रहेंगे आप भी रहेंगे, और दिसंबर में एक बार बैठकर इस पर फिर चेक कर लिया जाएगा क्या रहा था मार्केट पे। तो मैं अपडेट करता ही रहता हूँ, लेकिन जो इम्पोर्टेंट वीडियो है वर्ल्ड वार थ्री के लिए जो एग्जैक्ट डेट है, वो मुझे ऐसा लगता है कि इस डेट में ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बनती है। हालांकि मैं दिल से चाहता हूँ कि किसी भी प्रकार की विश्व में आपदा ना आए, लेकिन जनसंख्या जिस तरीके से ब्लास्ट हो चुका है, लोग जिस तरीके से एआई का यूज़ कर रहे हैं, उस तरीके से आप देखिए एक षड्यंत्र हर देश दूसरे देश पे भारी पड़ रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं, बाकी मैं अपडेट बाद में करूंगा। और आप अपनी प्रतिक्रियाएं जो है कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। लगातार जुड़े रहिए कुंडली एक्सपर्ट चैनल से, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। और थोड़ा मुझे ज़रूर विलंब हो जाता है लाइव होने में या डेली वीडियो पोस्ट करने में, लेकिन आप लोग सभी लोग जुड़े रहा कीजिए। जब हम वार्तालाप करते हैं तो तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।